Hello and welcome you all to beat the street. एक और नए टॉपिक के साथ हम आपके सामने खड़े हैं, उसका नाम है holding company discount. काफ़ी यूनिक टॉपिक होने वाला है। अगर आप ये पंद्रह मिनट की वीडियो है, अगर आप पूरी देख लेते हैं तो I think आपके सारे doubts related to holding company और holding company discount और holding company discount होता क्या है वो सारे क्लियर हो जाएंगे। और साथ ही साथ इसके एंड में मैं ये बताऊंगा कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट थीसिस किस तरीके से बना सकते हैं, इसका फ्रेमवर्क किस तरीके का होना चाहिए और holding company में आप कब इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमको ये देखना होगा कि holding company किसे बोलते हैं। तो holding company की डेफिनेशन अगर हम देखते हैं तो holding company is a company, जो कि कंपनी होती है जिसमें आप कह सकते हैं अगर आपने थोड़ा सा, अगर आपको थोड़ा सा आइडिया हो तो holding company और सब्सिडरी कंपनीज होती है। holding company होती है जिस, जिसने सब्सिडरी में इन्वेस्टमेंट की हुई होती है। इसके अलावा कोई कोई कंपनी ऐसी भी होती है जो holding company खुद का काम भी करती है। लाइक अगर हम बात करते हैं H D F C limited की, तो H D F C limited खुद एक मॉर्टगेज लोन प्रोवाइडर है और साथ ही साथ हाउसिंग लोन और मॉर्टगेज लोन जो प्रोवाइड करता है, साथ ही साथ उसकी सब्सिडरी है H D F C bank. तो H D F C bank क्या करती है, H D F C bank subsidiary होने के साथ साथ यहाँ पर अपना पूरा जो बैंकिंग का जो काम है तो ये हो जाती है holding company. इसके अलावा आप एक और एग्जांपल ले सकते हैं, वो है बजाज होल्डिंग का। तो बजाज होल्डिंग के अंदर बहुत सारी कंपनी आती है, बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व, महाराष्ट्र स्कूटर जैसी कंपनीज आती है, बट बजाज होल्डिंग का इसके अलावा कुछ काम नहीं है। तो आप कह सकते हैं कि मोटा मोटी लेवल पे अगर हम holding company को समझें तो holding company ऐसी कंपनी होती है जो बाई और सेल और ऑन करने के लिए, शेयर्स को ऑन करने के लिए बनाई जाती है। लाइक बजाज होल्डिंग हो गई, H D F C limited हो गई, ये हो गए आपके एग्जाम्पल। आप क्या कर सकते हैं कि इसमें holding company में इन्वेस्टमेंट क्यों करना चाहिए वो भी आपको समझना जरूरी है। ये तो समझ में आया कि holding company क्या होती है। अभी अगर इसको समझें कि अगर जैसे बजाज होल्डिंग है, आपको बजाज के प्रमोटर्स पे भरोसा है और आपको लगता है कि यार वो बहुत ही अच्छा आने वाले समय में आ, उनकी जो कंपनीज है बहुत ग्रो करने वाली है, तो आप क्या कर सकते हैं, बजाज होल्डिंग में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्योंकि वो आपको Discount पे, Discount पे मिलती है, जिसको मैं डीपली समझाऊंगा कि वो Discount पे क्यों होती है और उसके पीछे के रिस्क और रिवॉर्ड्स क्या-क्या हैं। तो बजाज होल्डिंग में आपको लगता है कि बजाज के प्रमोटर्स की जो अलग-अलग कंपनीज है और उनका जो कैपिटल एलोकेशन है वो काफ़ी डिसेंट होता है, काफ़ी अच्छा होता है, या आप कह सकते हैं एच डी एफ सी का, तो आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो आप एक multiple pool of you know companies में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, जिससे आपके पोर्टफोलियो का डाइवर्सिफिकेशन ऑटोमेटिक हो जाता है और ये आपको रिटर्न पर से भी काफ़ी अच्छी पड़ती है। Indian holding company की अगर हम बात करें तो वो थर्टी टू नाइन्टी परसेंट के Discount पे यहाँ पर trade होती है। ओवरऑल कोई कंपनी होती है जो थर्टी परसेंट Discount पे है, मतलब कि अगर उन्होंने जो शेयर खरीद रखे हैं उनकी वैल्यू सौ रुपये की है तो वो अभी सत्तर रुपये उसका मार्केट कैप ही होगा। तो ये होता है थर्टी परसेंट का Discount. वहीं अगर दस रुपये का है मार्केट कैप चल रहा है उस कंपनी का, क्योंकि holding companies भी लिस्टेड होती है, जैसा मैंने बताया बजाज होल्डिंग हो गई, H D F C limited हो गई, तो वो अगर दस रुपये पे trade हो रही है इसका मतलब नाइन्टी परसेंट का Discount चल रहा है, क्योंकि उन, उनके पास जो शेयर्स हैं उनकी वैल्यू हंड्रेड रुपीज़ है और अगर नाइन्टी परसेंट का Discount चल रहा है मतलब कि उनकी मार्केट कैप दस रुपये की है। तो ये हो जाता है थर्टी टू नाइन्टी परसेंट का Discount Indian companies में चलता है, जबकि वर्ल्ड वाइड कंपनीज की बात करें तो वहाँ पे टेन टू ट्वेंटी फाइव परसेंट का ही Discount चलता है और उसके पीछे का रीज़न भी आज हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की डिटेल्ड वीडियोस को समझने के लिए और नए कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। दो तरह की holding companies हम यहाँ पर डिवाइड कर सकते हैं, एक होती है ऑपरेशनल holding company, एक होती है फाइनेंशियल holding company. तो अभी जो मैंने एग्जांपल लिया था फाइनेंशियल holding company का था, बजाज होल्डिंग का, जिनका काम केवल शेयर परचेज और सेल करना है, Bajaj holding and investment limited. तो ये आप अपना मनी कंट्रोल पे और आप जिस भी वेबसाइट पे सर्च करते हैं, गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं इनकी होल्डिंग। वहीं ऑपरेशनल holding company क्या करती है कि वो शेयर, जो शेयर्स होते हैं वो परचेज और सेल तो करती है, साथ साथ वो क्या करती है, अपना दूसरे ऑपरेशंस भी होते हैं। अगर हम बात करते हैं बॉम्बे बर्मा कंपनी की, तो बॉम्बे बर्मा कंपनी में क्या होता है कि वो खुद के भी उनके ट्री प्लांटेशन है, बट उसके अलावा वो गो एयर जैसी एयरलाइंस भी चलाती है, साथ साथ ब्रिटेनिया कंपनी भी है और उनके दूसरे अलग अलग काम भी हैं। तो वो हो जाती है ऑपरेशनल holding company, जिनका खुद का भी एक बिजनेस होता है। अब आ जाते हैं कि holding company always available at discount क्यों होती है। तो इसके चार प्रमुख कारण वो निकल के आते हैं। वो होता है कि discount arising from the absence of control. Absence of control in the sense कि अगर मेजोरिटी ऑफ द कंपनी जो होती है, जो holding companies होती है या आप कह सकते हैं होल्ड, holding companies होती है, उसमें क्या होता है, majority of the shares owned by promoters only, और वो अपनी ही कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे होते हैं। मान लीजिए कि जैसे H D F C limited है तो एच डी एफ सी की H D F C A M C में इन्वेस्ट कर रहे हैं, H D F C life में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो आपके पास और मेरे पास इतना बड़ा स्टेक होता नहीं है कि हम उसमें डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट कर सकें। जो वो कर रहे हैं हमको उसको एक्सेप्ट करना होता है। तो अगर आपको उन पर भरोसा है तो आप, आप उस, उस शेयर में लगा सकते हैं। अदरवाइज क्या होगा, आपके पास एब्सेंस ऑफ कंट्रोल होगा और उसके कारण यहाँ पर डिस्काउंट अराइज होता है, पहला रीजन। दूसरा रीजन होता है uncertainty about the rise in stock price and growth. अब मान लीजिए कि यार यहाँ holding company ने पांच कंपनी में इन्वेस्ट किया हुआ है, ए बी सी डी और ई। अब ए बी, ए बी तो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है, मान लीजिए बीस बीस परसेंट का साल, सालाना रिटर्न है, बट सी डी ई ने माइनस फाइव, माइनस फाइव और माइनस फाइव कर दिया। तो अब क्या हुआ रिटर्न, अगर हम टोटल अगर रिटर्न देखते हैं और सब में सौ सौ रुपये हमने इन्वेस्ट किए हुए थे, तो अल्टीमेटली हमने कितना कमाया, हमने कमाया मात्र फोर्टी माइनस कितना हुआ फिफ्टीन, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट ही आपने कमाया। जबकि आप अगर केवल ए बी में अगर डायरेक्ट इन्वेस्ट करते तो आपका जो रिटर्न होता वो ज़्यादा होता। तो अनसर्टेनिटी रहती है स्टॉक प्राइस में कितनी ग्रोथ हो सकती है, और बहुत सारी कंपनियों में बहुत सारा एक्सपोजर होता है, उसके कारण यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। इसके अलावा लो लिक्विडिटी, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ द शेयर्स और शेयर होल्डिंग ऑलरेडी होती है प्रमोटर्स के साथ, तो वहाँ पे आपके लिक्विडिटी मिलती नहीं है, तो आपको वहाँ पर भी डिस्काउंट उसके कारण भी देखने को मिल जाता है। और डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स जिसको हम बोल सकते हैं एल टी सी जी और एस टी सी जी, अगर आपका शेयर सेल होता है तो वहाँ पर भी आपको कैपिटल गेन टैक्सेस कंपनी को भी लगते हैं, वो देने पड़ते हैं, और डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्सेस करके भी यहाँ पर होते हैं, जिनका आजकल अभी इतना इंपैक्ट देखने को नहीं मिलता है, बट पहले काफ़ी देखने को मिलता था। दो हज़ार तेरह, दो हज़ार तेरह के बाद क्या हुआ है, दो हज़ार तेरह जब से कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह लॉन्च हुआ है, कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में पहले क्या हुआ करता था कि रिलेटेड पार्टी के ट्रांजेक्शन काफ़ी इन कंपनीज के थ्रू रूट किए जाते थे। अभी क्या हो गया है कि मिनिमम दस परसेंट की शेयर होल्डिंग और इस तरीके के क्लोज आ चुके हैं, जिसके कारण क्या होता है कि माइनॉरिटी शेयर होल्डर का काफ़ी ध्यान रखा जाता है। तो अभी वो वाली प्रॉब्लम्स खत्म हो चुकी है, बट स्टिल ये चार प्रॉब्लम्स के कारण यहाँ पर जो सारी हमारी holding companies होती है वो डिस्काउंट पे अवेलेबल होती है। अब हम समझते हैं कि ग्लोबल और इंडियन कॉन्टेक्स्ट अगर holding company को लेकर क्या होता है। तो ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट को अगर हम समझते हैं तो ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट में क्या होता है कि क्लोज एंडेड इन्वेस्टमेंट फंड्स करके कंपनीज बनाई जाती है। तो ये क्या होता है, क्लोज एंडेड इन्वेस्टमेंट फंड। मान लीजिए कि एक सौ रुपये की कंपनी बनाई जिसमें सौ रुपये इन्होंने चाहे तो वो पचास रुपये प्रमोटर से ले लिए और तीस रुपये, चालीस रुपये, पचास रुपये पब्लिक से ले लिए, समझिए। तो अब पचास रुपये और ये बंद हो जाता है, इसमें बार बार आप इन्वेस्टमेंट परचेज सेल नहीं कर सकते हो। तो अगर हम बात करते हैं सीईएफ स्टॉक की, अगर ये एग्जांपल देख सकते हैं, ये आपको यूएस और यूके में इस तरीके की कंपनियां, वहाँ पर होल्डिंग कंपनी का ऐसा चलन नहीं होता, वहाँ पर सीईएफ फंड बनाए जाते हैं। तो सीईएफ फंड क्या होता है, क्लोज एंडेड इन्वेस्टमेंट फंड, जहाँ तो वहाँ पर उनका मार्केट के वो वो ट्रेडेड होते हैं, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं, तो वो अवेलेबल होते हैं। तो नेट एसेट वैल्यू उनकी और मार्केट कैप को कंपैरिजन करते हैं तो जनरली डिस्काउंट आप देख सकते हैं, जनरली बहुत ही थिन लाइन ऑफ डिफरेंस होता है। थ्री आई ग्रुप पीएलसी को छोड़ दे पच्चीस परसेंट का यहाँ पर प्रीमियम देखने को मिलता है, अदरवाइज सभी जगह डिस्काउंट देखने को आपको मिल जाता है, चाहे वो इंडियन कंपनीज हो चाहे वो दूसरी और कहीं कंपनीज हो, वहाँ पर आपको डिस्काउंट आराम से देखने को मिल जाता है दस से बारह परसेंट का मिनिमम, और ये वेरी करता है दस से तीस परसेंट के लमसम का। बट इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में क्या होता है, इंडियन कॉन्टेक्स्ट में दस परसेंट का डिस्काउंट नहीं होता है। इंडियन कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर discount H D F C limited जैसी कंपनी में तीस से चालीस परसेंट का होता है, जबकि दूसरी कंपनी में सेवेंटी टू नाइन्टी परसेंट का भी हो, होता है। इसका मेन रीजन यहाँ पर क्या निकल के आता है वो समझना काफ़ी जरूरी होता है, क्योंकि इंडिया इंडिया के यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि केवल क्लोज एंडेड इन्वेस्टमेंट फंड्स में क्या होता है कि वहाँ पर केवल प्रमोटर का ही स्टेक नहीं होता है, वहाँ पर और दूसरे लोग भी वहाँ पर लगा सकते हैं। बट इंडिया में क्या होता है कि 51% और उससे ज़्यादा की होल्डिंग तो हमेशा प्रमोटर के पास ही है मेजर मेजर कंपनीज में। और वहीं अगर हम देखते हैं majority of investment in holding company are belong to the same promoter. तो अगर वो जैसे एचडीएफसी में लगाया तो एचडीएफसी दूसरी जो कंपनीज में जिनमें इन्वेस्ट करता है वो भी एचडीएफसी ग्रुप की होती है, तो उनके कारण क्या होता है कि और डिस्काउंट हो जाता है, क्योंकि अगर मान लीजिए एक कंपनी खराब निकल गई उसमें से तो आपकी सारी जो होल्डिंग्स है उसमें इंपैक्ट देखने को मिलेगा, उसके रिटर्न्स में इंपैक्ट देखने को मिलेगा, तो वो यहाँ पर चीज़ें आपको ज़्यादा डिस्काउंटिंग देती है। फिर तीसरी होती है कि जो दूसरे जो प्लेयर्स होते हैं उनकी काफ़ी स्मॉल होल्डिंग होती है, जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर होते हैं उनकी काफ़ी स्मॉल होल्डिंग होती है, तो वहाँ से भी डिस्काउंट आपको देखने को मिल जाता है। और चौथा रीजन होता है कि इसमें इंस्टीट्यूशनल रिसर्च ज़्यादा की नहीं जाती, क्योंकि क्या होता है ना कि होल्डिंग कंपनी में एज सच कुछ उनका खुद का जैसे अगर कोई बिजनेस नहीं है तो उसमें ज़्यादा लोग उसमें दिमाग लगाते नहीं है। मतलब अगर इंस्टीट्यूशनल रिसर्च की बात करें तो जैसे आज H D H D F C, H D F C limited, H D F C bank में यहाँ पर देखा जाता है, रिलायंस में आप देख सकते हैं वहाँ पर काफ़ी रिसर्च की जाती है, आ, आप दूसरी कंपनीज देख सकते हैं जहाँ पे काफ़ी रिसर्च की जाती है। बट वहीं अगर हम बात करते हैं जो होल्डिंग कंपनी होती है, कभी आपने सुना है कामा होल्डिंग्स का रिसर्च ब्रोकरेज रिपोर्ट आई है, या टाटा इन्वेस्टमेंट की ब्रोकरेज रिपोर्ट आई है, या कल्याणी इन्वेस्टमेंट की ब्रोकरेज, तो ये सारी कंपनीज में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे आप साफ देख सकते हैं होल्डिंग कंपनी का डिस्काउंट यहाँ पे 65, 62% के लमसम से 88, 89% के लमसम का यहाँ पर डिस्काउंट आपको देखने को मिल जाता है, जो काफी हेवी डिस्काउंट है as compare to global peers की बात करें जहाँ पे 10, 20, 30% का डिफरेंस होता है, यहाँ पर 65% है। और इसके अलावा भी बहुत और दूसरी चीज़ें भी हैं जिसके कारण यहाँ पर डिस्काउंट देखने को मिल जाता है, क्योंकि इंडियन कॉन्टेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि why there is a difference.
अब आ जाते हैं कि यार रिटर्न जनरेशन कब और कैसे बनाया जा सकता है और ड्राइवर्स क्या होते हैं अगर हम यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो मेजर, मेजर जो रिटर्न जनरेशन होता है वो होता है अंडरलाइंग इन्वेस्टमेंट जो पोर्टफोलियो होता है उसमें एप्रिसिएशन होता है। मतलब कि आपने जो holding company में जिस, जिस कंपनी में इन्वेस्ट किया हुआ है अगर वो बढ़ती है तो ये शेयर्स भी बढ़ने लग जाते हैं। जैसे अगर बजाज की बजाज फाइनेंस बजाज फिनसर्व बढ़ेगी तो ऑलरेडी ऑटोमेटिक बजाज होल्डिंग भी बढ़ेगी, पहला चीज़। दूसरी चीज़ आती है कि जैसे मार्केट साइकिल का टर्न होता है, जैसे कि अभी हम देखा कोविड के टाइम मार्केट साइकिल बिल्कुल डाउन टर्न में था, तो वो क्या होगा कि, अ, बजाज होल्डिंग या जो H D F C limited है वो भी यहाँ पे डाउन ट्रेंड में, देखो जो मार्केट साइकिल होगा उसके हिसाब से कंपनियां मूव करेगी। बट जब क्या होता है ना कि जब भी ये डिस्काउंट होता है तो वो ज़्यादा तरीके से डिस्काउंट होती है, जो आपकी जो holding company होती है उनका जो डिस्काउंट होता है वो और बढ़ जाता है। मान लीजिए कि अभी, अ, जैसे H D F C limited का एग्जाम्पल पकड़ते हैं, तीस परसेंट का डिस्काउंट मान के चलते हैं, तो वो क्या होगा कि जैसे ही डाउन, डाउनफॉल आएगा वो पचास परसेंट का डिस्काउंट पहुंच जाएगा या साठ परसेंट का डिस्काउंट पहुंच जाएगा, सत्तर परसेंट का डिस्काउंट, तो वहाँ पर जो और अप साइकिल आएगा जब ये बीस परसेंट का भी दे सकता है, तो वो आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा यहाँ पर गैप बन जाता है हमेशा। इवेंट ड्रिवन वैल्यू अनलॉकिंग, और क्या होता है ना कि कभी भी वैल्यू अनलॉकिंग कैसे होती है कि जब स्पेशल सिचुएशन, जैसे H D F C, H D F C bank ने अभी क्या किया है, मर्जर कर लिया, तो मर्जर करेंगे तो मर्जर करेंगे तो जो holding company का डिस्काउंट है वो यहाँ पे खत्म हो जाएगा और उसके कारण काफ़ी वैल्यू क्रिएट होती है। तो जैसे जैसे, अ, अ, वैल्यू क्रिएशन किस तरीके से हो सकता है, तो वैल्यू क्रिएशन इस तरीके से भी हो सकता है कि वहाँ पर रिवर्स मर्जर हो गया, सब्सिडी के साथ मर्जर हो गया, या आपने और कोई नई कंपनी में इन्वेस्ट किया और वहाँ पर काफ़ी सिग्निफिकेंट हाई रिटर्न मिल गए। तो इस तरीके से आपके तीन तरीके से मेजरली, मेजरली यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट करता है holding company. अब आ जाते हैं कि यार इस तरीके की कंपनीज में क्या रिस्क होती है, उसमें क्या प्रॉब्लम्स यहाँ पर की जा सकती है। तो एक हो जाता है इलिक्विडिटी। इलिक्विडिटी की प्रॉब्लम मैंने ऑलरेडी दो तीन बार बताई है कि यहाँ पर जो नंबर ऑफ, uh, फ्री फ्लोट है वो काफ़ी कम होती है और उसके कारण, uh, यहाँ पर जो, जो है ना फ्री ट्रेड नहीं होता है, वो यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरा होता है not enough movement like other stocks. तो जैसे आप अगर देखते हैं, इसमें एग्जांपल लेते हैं, जैसे बजाज फाइनेंस आप समझें, बजाज फाइनेंस का शेयर आज दस परसेंट का राइज देखने को मिलता है और बजाज फिनसर्व का भी शेयर में दस परसेंट का राइज देखने को मिलता है। बट जो बजाज होल्डिंग्स है, बजाज होल्डिंग के शेयर में मात्र दो या तीन परसेंट का ही राइज देखने को मिलता है। तो आपको क्या हो रहा है, आपको अल्टीमेटली अगर आपको लगाना, देखो ये इन्होंने भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली इसी कंपनी में लगा रखा है और आपका केवल कितना फायदा हुआ दो या तीन परसेंट का, जबकि यहाँ पर कितना हुआ टोटल अगर हम देखेंगे दस बीस परसेंट, तो टोटल दस परसेंट का भी अगर फायदा होता है तो आपका यहाँ पर जो फायदा है वो थोड़ा कम हुआ है। तो अगर आप इसमें लगाते तो आपका ज़्यादा, अ, रिटर्न बन जाता है। तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का लॉस भी यहाँ पर आप कह सकते हैं कि रिस्क, अ, के तरह कवर किया जाता है। और तीसरा होता है पुअर कैपिटल एलोकेशन। मान लीजिए आपने भरोसा करके लगाया टाटा इन्वेस्टमेंट कंपनी में कि ये सही जगह इन्वेस्टमेंट करेगी, बट उनका जिस तरीके का अभी पिछले पाँच छः सालों का अगर हम देखें तो वहाँ का ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी पुअर रहा है। अभी वापस से सिग्निफिकेंट मूवमेंट देखने को मिला पिछले एक दो साल से, बट उससे पहले का जो हम देखते हैं टाइम पीरियड वो काफ़ी काफ़ी डाउनफॉल देखने को मिल जाता है और उसके कारण इस तरीके की प्रॉब्लम दूसरी कंपनीज में भी हो सकती है और ये काफ़ी बड़ी रिस्क यहाँ पर लगती है।
अब आ जाते हैं कि क्या holding company असली में पैसा कमाती है और निफ्टी के रिटर्न के कंपैरिजन में वो कितना पैसा बना पाती है। अगर हम थर्टीएथ सितंबर और थर्टीएथ नवंबर 21 की अगर प्राइसिंग देखते हैं, उनका जो Discount है उसको देखते हैं और साथ ही साथ उसके रिटर्न केगर को देखते हैं फाइनेंशियल ईयर 16 से 21 तक का और फाइनेंशियल ईयर 11 से 21 तक का, मतलब पाँच साल का, और यहाँ पर यह है आपके सामने दस साल का। तो यहाँ पर निफ्टी का केगर आप देख सकते हैं सिक्सटीन परसेंट का है और ऑलमोस्ट सारी कंपनीज, ऑलमोस्ट सारी कंपनीज आप देख सकते हैं सिक्सटीन परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न इन्होंने जनरेट किया है। और वहीं अगर हम देखते हैं एक कंपनी है कल्याणी इन्वेस्टमेंट करके, उसके अलावा आप देख सकते हैं सारी कंपनीज ने लगभग सोलह परसेंट से ऊपर का रिटर्न दिया है और किसी किसी कंपनी ने तो forty five percent S T E L holding देख सकते हैं आप फोर्टी फाइव परसेंट का रिटर्न दिया है, जे एस डब्ल्यू होल्डिंग ने थर्टी टू परसेंट का रिटर्न दिया है, जो कि सिग्निफिकेंटली हायर है और डबल है, आप कह सकते हैं thirty two percent is the double, और twenty four, twenty seven percent, thirty three percent, तो वो काफ़ी ज़्यादा रिटर्न है एज कंपेयर टू निफ्टी के कैगर के हिसाब से। वहीं अगर फाइनेंशियल ईयर इलेवन से भी देखते हैं कि हम मानते हैं कि अगर पिछले दस साल का रिटर्न को कंपेयर करते हैं तो इलेवन परसेंट का रिटर्न आता है, और वहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि केवल तीन कंपनियों को अगर हम छोड़ दें तो सारी कंपनीज ने हायर रिटर्न दिया है। तो अगर आपको चाहिए कि यार मेरे को केवल मार्केट रिटर्न के हिसाब से ही आ, मेरे को रिटर्न मिल जाए, तो आप कोई सी भी अगर holding company में, अगर आप टॉप कोई सी भी holding company में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं इससे बढ़िया रिटर्न मिल जाएगा। जो निफ्टी का रिटर्न है, जैसे आप इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करते हैं उसके बजाय अगर आप holding company में इन्वेस्ट कर देंगे तो there you can get might be higher return as compare to Nifty. तो ये एक सीधा सीधा आपको एग्जांपल देखने को मिल जाता है। ई I D peri को आप देख सकते हैं, कुछ कुछ मैं वो भी वो मैं वो भी बता रहा हूँ कि यहाँ पे कुछ कुछ रिस्क भी है, जैसे पिलानी इन्वेस्टमेंट आप देख सकते हैं, वहाँ पर पुअर कैपिटल एलोकेशन हुआ है। टाटा इन्वेस्टमेंट में जो आपको बता रहा था कि दस परसेंट का रिटर्न दिया है, तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ रिस्क भी इन्वॉल्व होती है, केवल बड़े नाम होने से कुछ नहीं होता, रिटर्न बनना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। बजाज होल्डिंग हो गया, सुमित सिक्योरिटीज हो गया, उन्नीस परसेंट इक्कीस परसेंट का रिटर्न है, जो कि काफ़ी डिसेंट रिटर्न यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब आ जाते हैं कि यार आपको किस तरीके से इन्वेस्ट करना है। ये तो सब हो गई ज्ञान की बात की क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, बट सब आपको जब इन्वेस्टमेंट करना है तब आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है। तो सबसे पहले कि केवल आपको Discount पे नहीं जाना है। सबसे पहली चीज़ जो होनी चाहिए कि आप ऐसा देख लिया कि भाई ए कंपनी है जो सत्तर परसेंट Discount पे अवेलेबल है और बी कंपनी है जो एटी परसेंट के Discount पे अवेलेबल है, तो आपने बी में इन्वेस्ट कर दिया, ऐसा नहीं करना है। सबसे पहले आपको देखना है कि आपको कौन सी कंपनी पसंद है या उसकी जो होल्डिंग की जो होल्डिंग है, जो holding company है उसने जो कंपनी होल्ड कर रखी है उसकी क्वालिटी कैसी है। तो quality of holding is primary. तो ये आपके सबसे पहला नियम होना चाहिए कि जो उन्होंने होल्ड करी हुई है, जैसे आपको बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व अच्छा लगता है, बजाज के प्रमोटर्स भी आपको पसंद है, तो आप क्या कर सकते हैं कि वहाँ पर आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बजाज की holding company में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको बजाज फाइनेंस, तो जो नीचे की जो सब्सिडरी कंपनीज है उनमें आपको लगता है कि इनमें दम है तो आप holding company में इन्वेस्ट करें, सबसे पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए। Discount सेकेंड सेकेंडरी आपका होना चाहिए कि उस पर्टिकुलर कंपनी जिसमें आप देख रहे हैं उसमें आपका जो Discount है वो Discount कितना अवेलेबल है। अगर Discount कम अवेलेबल है तो आप देखिए कि उसका पूरा ट्रैक रिकॉर्ड क्या रहा है, पिछले पाँच सालों का, पिछले दस सालों का ट्रैक रिकॉर्ड देखें कि कितना परसेंटेज Discount पे वो जनरली trade करता है। अगर जैसे मान लो कि आप वो जनरली पचास परसेंट के Discount पे trade करता है, अभी पच्चीस परसेंट के Discount के पे ही trade करता है, तो माइट भी चांसेस कि वो आप पच्चीस परसेंट का और नुकसान आपको दे सकता है आने वाले समय में अगर डाउनफॉल देखने को मिल जाता है, तो वो आपको भी ध्यान रखना है। पहली चीज़। दूसरी चीज़ Discount वाली हो गई। तीसरी चीज़ आती है कि हाई डिविडेंड यील्ड स्टॉक लेने हैं आपको। तो हाई डिविडेंड यील्ड स्टॉक का यहाँ पे क्या मतलब है कि जब भी क्या होगा ना कि सब्सिडरी कंपनी, देखो अल्टीमेटली holding company कैसे कमाएगी, सब्सिडरी कंपनी उसको डिविडेंड देगी तब वो कमाएगी। तो सब्सिडरी कंपनी ने मान लीजिए डिविडेंड दिया, सब्सिडरी कंपनी जैसे ही डिविडेंड देगी, जैसे मान लीजिए दस रुपये का डिविडेंड दिया, तो holding company के पास इस तरह से बहुत सारी कंपनी जो सब्सिडरी है उसकी, उस पर उसका आएगा और अल्टीमेटली holding company उसको डिविडेंड यील्ड देगी। तो holding company जिनका डिविडेंड यील्ड ज़्यादा होता है, जैसा पैसा आया वैसे ही पैसा दिया आगे कस्टमर्स को और ज़्यादा स्टेक होल्डर्स को, तो वो कंपनीज को आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर करना होगा। और आपको देखना होगा कि जितनी holding company, क्योंकि holding company में Discount चलता है, तो जैसे ही उनका जो डिविडेंड आएगा, मान लीजिए कि यहाँ पर दस परसेंट का आपने दस परसेंट का दिया, मतलब कि दस रुपये का लिया, लमसम दिया, और यहाँ पे आपका जो Discount चल रहा है वो करीबन पचास परसेंट का Discount चल रहा है, तो आपका फॉर्मूला मिल जाएगा कि जो आपका जो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी जो वैल्यूएशन है, जो आपकी कंपनी है, a company with holding company discount magnifies the underlying dividend yield. तो आपकी जो अंडरलाइंग डिविडेंड यील्ड है वो बढ़ जाती है, क्योंकि one minus one one divide by one minus point five, तो आपका जो दो परसेंट का डिविडेंड यील्ड निकल के आता है, जबकि इसने एक परसेंट ही दिया हो तो भी, क्योंकि हम ऑलरेडी Discount पे trade हो रहे हैं। Discount पे trade होने के कारण आपकी जो वैल्यूएशन है, आपके जो डिविडेंड यील्ड है वो यहाँ पे बढ़ जाती है, और उसके कारण क्या होता है, सिग्निफिकेंट, आप ये फॉर्मूला आप देख सकते हैं one divide by one minus holding company discount, तो आपको मिल जाएगा कि जो डिविडेंड यील्ड है वो यहाँ पर आपकी बढ़ती हुई नजर आती है। तो ये कहीं ना कहीं एक सिग्निफिकेंट है, और ये आपका सामने एग्जाम्पल भी है कि टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन का अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं one point zero nine percent, तो वो two point six two percent आपको, बट द शेयर होल्डर के लिए वो two point six two percent होता है, क्योंकि वो ऑलरेडी Discount पे अवेलेबल होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, और इसके लिए आपको क्या ध्यान रखना है, सबसे पहले क्वालिटी ऑफ होल्डिंग, Discount, और फिर तीसरा है डिविडेंड यील्ड, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसके बाद आपको तीन चीज़ें और ध्यान रखनी है, वो है कि जब भी कंपनीज, जब आपको पीक Discount, तो आपको देखना है कि पिछले तीन या पाँच और दस सालों का जब ट्रैक रिकॉर्ड देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि यार जनरली ये ट्वेंटी परसेंट के Discount पे आपको देखने को मिलती है। तो ट्वेंटी परसेंट के Discount पे अगर आपको देखने को मिलती है, तो अगर अभी उसका जो Discount है वो मान लीजिए पाँच परसेंट का ही है, तो आपको वेट करना चाहिए उसमें, उस टाइम इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट मत करिए, वो जनरली ट्वेंटी परसेंट Discount में मिलती है तब इन्वेस्टमेंट करिए, वो आपको ध्यान रखना होगा। तो पीक Discount पे ही हमेशा इन्वेस्टमेंट करना है। वहीं अगर हम बात करते हैं prefer companies where incentive to minority share holder align with the promoter, मतलब कि आपकी जो डिसीजंस हैं उनको भी अगर प्रायोरिटी दी जाती है प्रमोटर्स के द्वारा, या प्रमोटर्स के द्वारा अगर आप कुछ भी बोलते हैं तो आपको सुना जाता है, तो ऐसे मैनेजमेंट के साथ ही आपको हमेशा रहना चाहिए। तीसरा होता है prefer non operating holding companies, क्योंकि क्या होता है ना कि जब ऑपरेटिंग होल्डिंग, जैसे मतलब मान लीजिए एच डी एफ सी है तो एच डी एफ सी खुद का भी काम करती है प्लस वो holding company भी है। तो अभी इसमें क्या प्रॉब्लम आती है कि एच डी एफ सी के बहुत सारे होते हैं, जब H D F C bank ने मान लीजिए डिविडेंड दे दिया, मान लीजिए सौ रुपये का डिविडेंड दिया, अब क्या हुआ एच डी एफ सी लिमिटेड में जैसे मान लीजिए लॉस चल रहा था और उनका कैश फ्लो सही नहीं था, तो इन्होंने ये क्या कर सकते हैं कि ये हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ यूज यूटिलाइज कर सकते हैं, आपको डिविडेंड नहीं दे, तो there might be a problem. तो वहाँ पर भी आपको क्या ध्यान रखना है, आपको जहाँ तक हो सके नॉन ऑपरेटिंग holding company जैसे बजाज, बजाज होल्डिंग वाली है, उस कंपनी में आपको इन्वेस्ट करना है ताकि आपका जो रिटर्न है वो मैक्सिमाइज हो सके और आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न मिल सके। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको फ्रेमवर्क आपको ध्यान रखना है जब भी आप इस, इस, इस तरह की कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं। तो ये काफ़ी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये तीन चीज़ें और ये तीन चीज़ें कि क्वालिटी ऑफ Holding, Discount और हाई डिविडेंड यील्ड। और उसके बाद कि आपको हाई, हाई Discount पे जब अवेलेबल हो तब खरीदना है। दूसरा, आपके जो प्रमोटर्स हैं उनकी क्वालिटी को ध्यान रखना है और नॉन ऑपरेटिंग holding company में आपको इन्वेस्ट करना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपको इस तरीके के और कॉन्सेप्ट अगर आपको समझने हैं और आपको फ्रेमवर्क से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में लिखें ताकि हम आगे और इस तरीके के टॉपिक्स लेकर आ सकें। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो अपने एक दो, एक और दो दोस्तों और एक दो ग्रुप में आप जरूर भेजें ताकि हमारे को उससे थोड़ा उत्साह मिलता है। Thank you so much.